हेलो स्टूडेंट्स, अब एक्जामपूर कलम सिक्रांती, मैं प्रीती, आपका अपने परिवार एक्जामपूर में स्वागत करती हूँ, वेरी वेरी गुड आप्टिनों, टॉल ओफ यो बच चुके हैं, दोपैर के एक्जामपूर परिवार में, तो इब आपके अपने अपने एक्जामपूर परिवार में, तो इब जल्दी सेफ रापट से सभी स्टूडेंट्स सेशन को लाइक करके शेयर कर दीजे, तक ही और स्टूडेंट्स क्लास में लाइवा सकें, और फिर शुरू करतें अपनी आज की बैतरीन क्लास को, जिसके अंदर हम कवर करने वाले हैं, अपने टॉप थर्टी कोर्शन को, तो जल्दी सेफ रापट से सभी स्टूडेंट्स सेशन में आ चाहिए, शुरू करेंगे अपने पर थर्टी कोर्शन को, ठीके जी, शुरू करीं, सबसी पहले मैं आप सभी को बता दू, कि एक्जामपूर लेकर आया है, अठारा फरवरी तब, सतर परसेंट का डिसकाउंट सभी कोर्स पर, मतलब आप एक्जामपूर के किसी भी कोर्स को पर्चेस कर सकते हैं, और किसी भ परवरी तक के लिए ही बैगिट है, शुरू हो गया है आपका सेलेक्शन मेला, जिसमें 22-28 परवरी तक, मतलब कल होगी इसकी लास्ट डे, अगर आप लेते हैं, ससी का कोई बैच, यूपी पुलिस, दिल्ली पुलिस, डिफेंस के लिए, बैंकिंग के लिए, बिहार, हर्य जाणा, राजिस्थान, MP, IS, PCS, और टीचिंग, तो इन सभी के सभी कोर्स और बुक पर 70% आपको डिसकाउट मिल रहा है, ज्यान रगे, आपको लगाना है कोड एक्जाम 7070, ओकी, चाँ, शुरू करतें फिर आज के सेशन को कोशन नमबर 1 के साथ, कोशन नमबर 1 आपके स् पढ़िए जरह इसको फड़ा-फड़ से बताईए इसका अंसर क्या होगा, बहुत बढ़िया कोशन से, लिटेस्ट कोशन से, इसरे कॉपियर प्लैन लेकर जरूर बैठा करो, ताकि चीजों को नौट डाउन कर लिया कर लिया, ठीक है, निमलिकित में से दो अलग-अलग ल यह कौण सॉप्शन करेक्ट होगा, करिए जरह इसका अंसर, बताओ, दो लोकल एरिया नेटवर्क हैं, दो लैन बिची हुई है, लैन का मतरव क्या होता है, लैन की फुल फॉर्म हो जाती है, लोकल एरिया नेटवर्क, और लोकल एरिया नेटवर्क जो होते है, धाई किलो ग्रूप से चोटे होते हैं, तो दो अलग अलग लोकल एरिया नेटवर्क को, जोडने के लिए ब्रिज का इस्तिमाल किया जाता है, option D, bridge will be right, आपसर ध्यान रखना है, ब्रिज एक networking device होती है, जिसका इस्तिमाल, दो अलग अलग लोकल एरिया नेटवर्क को, जोडने के लिए किया जाता है, question number second, निमलिकित में से कौन सा network protocol, link state routing प्रदान करता है, which of the following network protocols provide link state routing, link से, या link बना कर आपस में चीज़ों को जोडने की routing, इन में से किसके द्वारा provide करवाई जाती है, बताइए जना चल्दी से इसका answer क्या हो जाएगा, बताइए जना फड़ापट से इसका answer क्या हो जाएगा, bandwidth waste now, इसके लिए net where, bandwidth waste now, bandwidth का मतलब है, एक second में जितना data इधर से उधर जा रहा है, bandwidth waste now, data इधर से उधर waste now, इसके लिए net where protocol का इस्तिमाल किया जाता है, कौन सी protocol हो जाएगी, NLSP, NLSP की full forming होती है, net where, net where link state protocol, इसके full forming ही है, net where link state protocol, इसके इस्तिमाल किया जाता है, link state के लिए, bandwidth, जब आप network बना रही हूँ, network बनाते समय, data एक जगा से दूसरे जगा जा रहा है, इसी को bandwidth का जाता है, bandwidth को measure किया जाता है, BPS में bit per second में, आप देखे ना, internet की speed कितनी आ रही है, kbps हो रही है, mbps हो रही है, gbps हो रही है, तो bandwidth which now इस वज़ा से NLSP का use किया जाता है, अच्छा, question number third, which of the following is, popularly known as hardware or physical address in networking, यह question किया हुआ ता मिलता चुलता इसी के जैसा, निम्लिकित में से networking में किस hardware या, भौतिक पते को लोग प्रिया रूप से जाना जाता है, question number third के लिए कौन सु option correct हुजाएगा, करिये ज़राइस का answer, भौतिक पते के रूप से, अगर आप अपने system में किसी hardware को connect करते हैं, if you connect any type of hardware with your system, then you have a type of address, what is a type of address, physical address मालो ना, दो तरीके के address होते हैं अपने पास, system के अंदर दो unique number होता है, एक होता है logical address, एक होता है logical address, और एक होता है physical address, दो प्रकार के address होते हैं, बिल्कुल सही बात है, logical address IP address को कहते हैं, और जब आप किसी hardware को जोडते हो, physical address MAC address को कहते हैं, physical address हो जाएगा Mac, Mac की full form हो जाएगी media access control, Mac की full form हो जाएगी media access control, Mac जो 44 bit की जगा लेता है, system के अंदर store होनी की, option C correct हो जाएगा, option number 4, where are data and programs stored when using a processor, निम्लिकित में से processor use करते समय, data और program कहा इस्टोर होते है, disk memory, program memory, main memory, secondary memory, कौन सौप्शन याँ पर correct हो जाएगा, करिये जरा इसका answer क्या हो सकता है, चलो ठीक है बच्चा सोचा जाएगा इसके बारे में, copy paste बिलकुल भी ना करें, ठीक है, थोड़ा सहीं बरत के रखो भई, आप पेश नहीं करो शकान को, आजाओ जड़ा इज़र देखते हैं, तो जब आप क्या करते हैं, वेरा निटा, एंड program stored when using a processor, जब processor काम कर रहा है, वरतमान में जो भी काम किया जा रहा है, वरतमान में जो भी काम होता है, जब वो processor काम कर रहा है, उस time पर आपका data कहां store करके रखा जाता है, तो जितने time data काम करता है, उस समय आपके data को RAM रिस्टोर करते हैं, वरतमान में यूज होने वाली memory RAM होता है, RAM को main memory कहां जाता है, random access memory कहां जाता है, internal memory कहां जाता है, पर काम करता है, question number five के लिए कौन option correct होगा, करिये जरा इस का answer क्या हो सकते हैं, बताईए जरा जल्दी से USSD किस पर काम करता है, बताओ फटाफट से, बताईए जल्दी से किस पर काम करता है, बताओ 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 यू एस्टी की full form क्या हो जाती है, uninstructured supplementary service data, uninstructured supplementary service data, यहां, फुल-फॉम हो जाती है, अगर हम बात करते हैं, यू-एस्जीड और इसका इस्तिमाल किया जाता है, GSM मुबाईल में या GSM नेटवर्क में, GSM की फुल-फॉम होती है, ग्लोबल सिस्टम मुबाईल, ठीक है, ध्यान रखना ही सारी चीज़े, GSM SIM के बारे में आपने सुना होगा ठीक है GSM की full form क्या हो जाती है Global system mobile Global system लिख लो इसको भी लिखना है तो Global system Mobile or communication Mobile or communication ठीक है GSM network पर काम करें Radio frequency किस पर काम करती है तो radio frequency Bluetooth जो है वो radio frequency पर काम करता है Cellular network Electromagnetic field Electromagnetic waves यह cellular network पर काम करती है Answer option B था आगे चलते है question number 6 पर निमलिकित में से Internet से क्या आशे है क्या यह large CSMA CD network है Large client server network है Intra network है यह network का network है Question number 6 के लिए कौन सॉप्शन करेक्ट होगा करिए जला इसका अंसर क्या हो सकता है Internet को इन में से किसके द्वारा जाना जाता है बताओ जला इसका अंसर क्या हो सकता है करिए question number 6 के लिए कौन सॉप्शन करेक्ट होगा बताओ जल्दी जल्दी से अरे जैसे बैंकों का बैंक, क्या होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, कहां पर इसका मुख्याल ले है मूंबई में इसी तरीके से नेट्वर्कों के नेट्वर्कों को इंटरनेट कहा जाता है इंटरनेट का विश्कार 1969 में हुआ था तब इसका नाम नेटवर्क ना होकर आर्पा नेट रखा गया था Advanced Research Project Agency Network आगे चलकर 1970 में आगे चलकर 1970 में आर्पा नेट में दो प्रोटोकॉल जूड़ी गई TCP और IP और इसको बना दिया गया Internet, Network का Net वर Internet ठीक है, Internet का कोई स्वामी नहीं है Internet का कोई स्वामी, कौन हो स्वामी नहीं Question number देखेंगे 7 निमलिकित में से किस एरर की जाच compiler कर सकता है Question number 7 के लिए कौन स्वाप्शन करेक्ट हो जाएगा करो जड़ा इसकार्ट Which of the following error can be checked by the compiler Question number 7 के लिए कौन स्वाप्शन यहाप पर बिल्कुल करेक्ट होगा करो I think यह वाला Question हमने किसी और भाशा में किया था पहले, यह बर कर चुके हम ऐसा स्वाप्शन है Compiler कौन सी Error को चेक करता है Compiler syntax error को चेक करता है syntax का मतलब होता है Program के लिखने का तरीका Program का लिखने का तरीका Program का लिखने का तरीका सही है या नहीं Program का लिखने का तरीका इस तरीके से चेक किया ज़ता है आपने ब्रैकेट जो उपन किया था वो बंद कर दिया Sammy Codden जहां लगाना चा लगा दिया यह सारी चीजे syntax error के अंदर आती है प्रोग्राम का लिखने का तरीका सही है या गलत, उन सब चीज़ों वो चेक करता है, compiler, compiler सारी डिटा को एक साथ प्रोग्रामिंग भाशा में चेंज कर दीता है, interpreter एक एक लाइन को पढ़ता है, उसको चेंज करता है, निम्लिकित में से ABC computer के अविश्कारक कौन है, कौन है वो विश्कार, इन में से किसके द्वारा किया गया था, बता दो 8 portion का answer, C आत हो रहा है, Bill Gates, अच्छा, answer बता रहे हो, वो भी out, पता नहीं कहां ही जा रहा है आपका answer, C किस खुशी में आ रहा है किसी का, Bill Gates ने ABC computer बनाया था, ABC computer इसकी full form ही होती है, Agnes of Barry computer, ABC computer की full form होती है, Agnes of Barry computer और इसने बनाया गया इन ही दो व्यक्टियों के बारा, पहले थी Agnes of Bruce लेती Barry, Agnes of और Barry दोनों व्यक्टियों ने मिलकर ABC computer का विश्कार किया था, आ गया चाहती है, निम्लिकित में से USSD में किसका उप्योग किया चाहता है, Unstructured Supplementary Service Data की अगर हम बात करते हैं, तो इसमें से किसका इस्तमार USSD के अंदर करते हैं, कुशन नमबर 9 के लिए कौन सौप्शन करेक्ट हुजाएगा, करिये ज़र इसका अंसर क्या हो सकते हैं, बताईए जल्दी से फड़ापट से क्या होगा इसका अंसर, यूएसस्टी का इस्तमार करते हैं, जब भी आप Unstructured Supplementary Service Data का इस्तमार करते हो, पेइमेंट के लिए किसी भी काम के लिए, जब आपन के लिए, जब आपन के लिए, तो हमें M-PIN का यूज़ करना पड़ता है, M-PIN की फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, यह भी पूछ सकता है, M-PIN की फुल फॉर्म, Mobile Personal Identification Number, आप इसको कह सकते हो, M-PIN की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, यह M-PIN को किसके नाम से जाना जाता है, लिखना, Mobile Personal, Mobile Phone Personal, Identification Number, Identification, Identification Number के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है जी, M-PIN डालते हैं न, योनो यूज़ क्या है किसीने, योनो, योनो सर्विस कौन से बैंक के द्वारा दी गई है, यह तो बता दो, यह तो पूछी सकता है, योनो के बारे में सुनाएं आपने योनो, योनो सेवा या योनो सर्विस किस बैंक के द्वारा दी गई है, योनो सर्विस किस बैंक के द्वारा दी गई है, आप्शन ले ले ना, योनो सर्विस, ICICI बैंक ने दी है, बैंक ओफ इंडिया के द्वारा की गई है, योनो सर्विस इन में से किस बैंक के द्वारा दी गई है, योनो सर्विस होती क्या है, विल्कुल वेरी गूड आंसर, योनो सर्विस, SBI बैंक के द्वारा दी गई है, जोनो एक अप्लिकेशन है, इसको बनाया गया कि अगर आपके पास कार्ड नहीं है, कितने तक पैसे निकाल सकते हैं, कैश, आप जोनो अप्लिकेशन का इस्तमाल करके आपको एक कोड दिया जाता है, उस कोड का इस्तमाल आप SBI के किसी भी ATM में जाके कर सकते हो, SBI के ATM में जाना पड़ेगा, कितने रुपे तक का कैश निकाला जा सकता है, नगद, कितने रुपे तक का नगद इस अप्लिकेशन की द्वारा निकाला जा सकता है, पाँच हजार, दस हजार, दीस हजार, एक लाग, कितना कैश निकाल सकते हैं योनो सर्विस से, बिना कार्ड के आप केवल और केवल क्या कर सकते हो, आपके पस फोड आएगा, फोड डालोगे, ओटीपी डालोगे, आपका पैसा निकल जाएगा, मैक्सिमम 20,000 कैश निकाला जाएगा, 20,000 कैश निकाला जाएगा, SBI की सब्सक्राइग से, आगया जाएगा, OLX, OLX पे बेच दे, सुना होगा आपने ऐसे बहुत से आट के बार, निमलिकित में से, OLX, इन में से किस पर आधारित है, फुशन नमबर 10 के लिए कौन सा उप्शन करेक्ट हो जाएगा, OLX is based on किस पर, OLX क्या है, क्या ये business to business काम करता है, एक व्यापारी से दूसरे व्यापारी, क्या ये business to customer काम करता है, व्यापारी से उपभोगता को मिलता होता है, customer to customer काम करता है, उपभोगता से उपभोगता के द्वारा काम किया जाता है, customer to business काम करता है उपभोगता से बिजनस्मेन के द्वारा चीजों का ले दिन किया जाता है पूश्चन नमबर टेंग अब पताओ धान से सोचो ओ एल एक्स क्यों सी वेबसाइट होगी और कैसी वेबसाइट होगी ओ एल एल एक्स अच्छा मुझे एक बात बताओ ओ एल एक्स क्या है ओ एल एक्स पे लोग पता नहीं क्याक्या बेच रहेएं बहुत चीजे बेची जा यह जैसे 30,000 का मैंने खरीदा था पर आज मैं इस बैड को 5,000 में बेच रहा हूँ इसका मत्कब उस व्यक्ति ने भी कभी ना कभी तो खरीदा था बैड को वो भी तो customer है और जो उस बैड को खरीदने के लिए आया उसको वो चाहिए वो तो खुद ए customer है कस्टमर से कस्टमर तक सर्विस प्रोवाइड करवाई जाती है OLX के द्वारा option 10 करेंट हो ठीक है उस ताइम पहले मैंने देखा लोग काई बकरी भैंस सब बेच रहे हैं उस पर वो दिन दूर नहीं जब लोग इंसानों को भी बेच देंगी आ जाओ जरा वह एक मुवी नही अगर मैं OLX की जगा Amazon लिख दूं तो बताना क्या अंतर आएगा मैंने Amazon लिख दिया श् hun लख नहीं टिक है यहले मैजन में से कौन से या किस मोडल पर आधारित है एमेजॉन इन में से किस मॉडल पर आधारित है अब बात हो गई है बेचने वाला कौन है बेचने वाला बिजनसमेन है जो बेच रहे है वो बिजनसमेन है स्टोर का नमबर दिया जाता है स्टोर का नाम दिया जाता है कंपनी का नाम दिया जाता है बेचने वाला बिजनसमेन ह खरीद के वाला उप्भोगता है तो एमेजोन, फ्लिपकार्ट, मेंत्रा, आज यो बहुत सी वेबसाइट्स हैं ये बी टू सी के लाएंगी, ऑप्शन बी विद्राइट आपसे ध्यान रखना है इस चीज के बारे ठीक है, ये चीजे ना जब आप करते हो ये नेचरल ही आती बिजनस से कंसिमर डारेक्ट करतो होगे, रटा होगे तो दिंकत हो जाते हैं, वेच आप फॉलवेइं इस दा मोस्ट पावरफुल कंप्यूटर, सबसे ज्यादा शक्तिशाली कंप्यूटर, शक्तिमान वाला कंप्यूटर, सूपर कंप्यूटर हो जाएगा, ठीक है, बतान हाला कि उसे CDC 6600 के नाम से भी जाना जाता था, अमेरिका के द्वारे इसको बनाया गया था, बनाने वाले व्यक्ति का नाम क्या था, सैमिर क्रे, अपनी नाम पर इन्होंने रख दिया था, सैमिर क्रे नाम के व्यक्ति के द्वारे बनाया था, भारत का पहला सूपर भारत का पहला सूपर कम्पुटर 1991 में पूने में बनाया गया सीड़ कमपनी के द्वारा सेंटर फॉर डेवलोप्मेंट एडवांस्ट कम्प्यूटिंग के द्वारा नाम था परम परम आठ हजार आठ सो दस हजार देकर कन्फ्यूज करेगा याद रखना आठ हजार परम आठ हजार बनाया गया श्रेक इसको चाहता है विजे पांडूरंग भाट कर जी विजे पांडूरंग भाट कर जी ठीक है जी आगे चली अच्छा इस में चीज और देख लो मेंड फ्रेम कम्प्यूटर सर्विस सर्वर की तौर पर इस्तमाल किया जाता है सेवा देने वाला माइक्रो कम्प्यूटर जो लैप्टॉप छोटे कम्प्यूटर है जो हम लोग इस्तमाल करते है मिनी कम्प्यूटर बहुत सारे डेटा को स्टोर करने के लिए यूज किया जाए वेच और फॉलॉविंग पिपल वू डू हैकिंग वीगली आर कॉर्ट निम्लिकित में से कानूनी तौर पर हैकिंग करने वाले लोगों को क्या कहा चलता है अगर मैं बात करती हो हमारी जो खूफिया एजेंसी है भारत की खूफिया एजेंसी का नाम क्या है हमारी जो खूफिया एजेंसी है वो सपोस किसी व्यक्ति पर उसे शक है तो वो हैकिंग करवाएगी वो लोगों को रखती है हैक करो जसका अकाउंट हमें लग रहा है कि पाकिस्तान वालों से मिला हुआ है करो असको पूरा का पूरा एकाउंट सीज करो देखो क्या बात करता है कई हनी ट्रैप में तो नहीं फस गया हनी ट्रैपिंग सभी जानते हो हनी ट्रैपिंग होती है जब आतंगवाधी देश के आतंगवाधी देश की महिलाएं भारत ये क को फसाती हैं बातचीत करती हैं और उनसे अंदर की जानकारी निकालती है ना तो बहुत बार होता है कि भारत सरकार भी हैकिंग करवाती है उसके लिए वो हैकर रखती है उनको कहा जाता है एथिकल हैकर वो हैकर जो कानूनी तौर पर हैकिंग कर रहे है सरकार के कहने पर हैकिं कि वेंच फॉलोविंग बैंक लॉंच दा फॉस्ट रूपे एटीम रूपे एटीम माइक्रो एटीम कार्ड आधार नंबर के साथ इनमें से किस बैंक के द्वारा लॉंच किया गया था अच्छा आपने सुना हो गई तो वीजा एटीम होता है और इक होता है रूपे पता है पहला एटीम कार्ड इनमें से किस बैंक ने दिखाया या कौन सी बैंक ने लॉंच किया बताओ रूपे एटीम माइक्रो एटीम इनमें से किसके द्वारा लॉंच किया गया था करिए जरा फड़ाफट से बताई इसका उत्तर क्या हो रूपे एटीम कार्ड माइक्रो एटी का कार्ड वीजा जो कार्ड है ये अमेरिकन का है हम लोगों ने जब से रूपय कार्ड इस्तまず करना शुरू किया है गहा बहुत घाटा हुआ वीजा वालों को अमेरिका वालों पैसा कियो जब वीजा कार्ड का इस्तまず कोई चीज 125 रूपय parties तो आपको कार्ड से भुगतान करना पड़ता था 127.5 मतलब धाई रुपए आपका चार्ज लगता था उस कार्ड को यूज करने का एक बंदे में स्वाइप किया धाई रुपए दिये सोचो कितने लाकों करोडों लोग है जो स्वाइप करते हैं तो लाकों करोडों कार्ड का इस्तमाल करते हो तो 125 रुपए ही देना पड़ता है 125 रुपए के समाट यहां पर कोई एक्स्ट्रा चार्जेस कार्ड का नहीं लगता है कुशन नमबर 14 निमलिकित में से ब्राउजर में कई टैब उपन हैं कंट्रोल प्लस डबलू शॉर्टकट की का इस्तमाल करने पर क्या होगा सारे टैब बंद हो जाएंगे सारे ब्राउजर बंद हो जाएंगे जो वर्तमान में टैब चल रहा है वो बंद हो जाएगा या इंड में से कोई भी काम नहीं होगा करिए जला इसका आंसर फटाफट से यहां पर क्या होगा बताओ पॉंस ऑप्शन यहां पर बिल्कुल करेंट हो जाएगा पुशन नमबर 14 के लिए क्या होगा इसका आंसर आना स्टार्ट भी हो चुका है क्या बात है कंट्रोल प्लस जबलो की बात कर रहा है वरतमान की विंडू है कंट्रोल प्लस जबलो से वर्तमार की विंडो को बंद करने के लिए Ctrl W का इस्तिमाल किया जाता है Close Current Tab Option C Right Answer आगया जाओ Which of the following Memory Storage is widely used in PC and Embedded System निमलिखित में से PC और Embedded System में किस Memory Storage का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है Embedded System बताएं आपको Embedded System जिनमें पहले से मेमोरी जिनमें पहले से डेटा स्टोर होता है मेमोरी के अंदर आपकी स्मार्ट घड़ी बता देती है आज हाई दिया एक मिना नमी मेरा दिल 68 बार धड़का नहीं अरे बताती है हाट मीट नहीं बताती है स्मार्ट वाच आज मैंने इतने कदम चल लिए मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है या लोग हो रहा है तो यह सारी चीज़े बताई जाती है क्योंकि इनके प्रोग्राम पहले से स्टोर होते है इने को Embedded System, Embedded Operating System के नाम से जाना जाता है इन में से किस Memory का इस्तेमाल किया जाता है Question No.15 के लिए कौन सौप्षन करेक्ट हो जाएगा तो DRAM का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इसके अंदर जो Memory Store है वो Dynamic है बदलती रहती है अगर आज आपका दिल धड़का एक मिनट में 68 टाइम्स तो कल हो सकता है 70 बार धड़क जाए फिर 72 बार भी धड़क सकता है तो Data Change, Variation Change होती रहती है DRAM का इस्तेमाल किया जाता है DRAM की Full Form होती है Dynamic अरी बताता नहीं हार्ट बीट हस क्यों रहोगा Dynamic Random Access Memory Dynamic Random Access Memory ठीक है आगे चलो Next Potion देखेंगे निम्लिकित में से कंप्यूटर किस भाषा को समझता है यह बड़ा अच्छा कोशन है और बड़ा इजी कोशन है अगर आप इसमें भी करते हो गड़बड तो फिर तो फिर क्या याद करो से गड़बड क्यों कर रहे हो भी भी पोशन नंबर 16 और आप पर समय शुरू होता है अब करो जरा एक बार फटा फट से बताओ इसका उक्तर क्या हो सकता है बताईए बाइनरी लेंग्वेज बाइनरी लेंग्वेज का विश्कार किसके द्वारा किया गया था बताओ जरा एक बार जल्दी जल्दी से बाइनरी भाशा का विश्कार किसके द्वारा किया गया था बाइनरी नंबर तो है तो सही आंसर है जिसके द्वारा किया गया, कंप्यूटर या कोई भी मशीन, विश्व में चलने वाली कोई भी मशीन, या कंप्यूटर, केवल और केवल अगर मैं बोलू, तो binary number को ही जानता है, binary language को ही समझता है, binary बाशा होती है, 0101 ठीक है जी, binary बाशा को जानता है, binary बाशा का मिश्कार, God tried Lebanese नाम के व्यक्ति के द्वारा किया गया था, ये भी ध्यान रखना, binary number पे प्रोग्राम बनाने वाली पहली महिला थी, जिनका नाम था, Lady Ada Loveless Agusta, जिनका नाम था, Lady Ada Loveless Agusta, ये भी याद रखना, इनको नोट क्या करो, जो एक्स्ट्रा आपको सुनने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है, एक्स्ट्रा इसके अंदर क्या आपको ध्यान देना है, आज ओ, हम बताते हैं क्या ध्यान देना है, बाकी की तीन भाशा हैं बच गई, इन तीन भाषों को भी अच्छे से देख लेते हैं बाइनर्य के बारे में उक्तपने बहुत अच्छे से समझ लिया हा थे सिक आल अच्छे सव भाशा की आए तीक यह उत्तर तो इस लिफारscale क्या होती है वैशी कि फिल tisach beginners of beginners all symbolic instruction को और symbolic instruction को इस भाशा को नीव की भाशा कहा जाता है coding सीखने से पहले इसी भाशा को सिखाया जाता है basic भाशा का विश्टार किया गया था किसके द्वारा कौन तो भी जिसने किया था देखना जरा basic मैं बताती रूँ जाओ basic भी नहीं आता है उसे पूट दो पकड़के इतना बड़ा जिसको basic भाशा भी नहीं आती पूट दो पकड़के तो कैमिनी और पूट नाम के दो वियक्तियों के द्वारा basic भाशा का विश्कार किया गया था दैनिस रुचि नाम के वियकति के द्वारा दैनिस रिची और कैन थॉमसर के वर दैनिस रिचल लिखना फिर आती है एसेंबली लेंगवेज असेमली भाशा को निमानिक भाशा कहा जाता है बड़े शब्दों के लिए छोटे शब्दों का इस्त्माल करना एडिशन के लिए एड, मल्टिप्लिकेशन के लिए मल्ड, डिविजन के लिए डिव चलिए आगी, आज़ों, निम्लिकित में से इंटरनेट ओफ फिंग्स शब्द किसने लिखा था, वो among the following point, the term internet of things, IOT, ये अलग से chapter है, अगर आप VCMCA करते हों, IOT, internet of things, इन में से किसके द्वारा लिखा गया था, Edward Jameson, George Garton, Kevin Astone, या John Wright, कोशन नम्बा 17 के लिए कौन सौप्शन करेक्ट हुजाएगा, करिए जरा इसका अंसर, अरे, लिखो, कोई नहीं, थोड़ा slow कर लेंगे, भई, थोड़ा slow पढ़ादू नहीं, कोई problem नहीं, लिखना है, तो लिख लो आपको, मैं उसे sweet से पढ़ादू नहीं, चलो, internet of things, वो things जो internet पर पाई जाती है, चाहे वो social networking sites हो, चाहे वो OTT platform हो, कोई भी चीज जो internet पर पाई जाती है, इंटरनेट से related, जो भी चीज़े होती है, इनके बारे में, थियोरी, कैवेन एस्टानों के दौरा दी गई थी, option C will be the right answer, ध्यान रखना, आगे आ जाते है, उमंग एप को कब launch किया गया था, उमंग एप से काफी questions बढ़े थे, उचे गए थे, ट्रिपल सी में तो ज़्यादातर उमंग एप को खीचता है, नॉर्मली भी पूच सकता है भई, उमंग एप को कब launch किया गया था, question number 18 के लिए, कौन्स option correct हो जाएगा, करिए ज़्यादा इस काफी, उमंग एप को कब launch किया गया था, बताओ ज़्याए बार फटाफ़र से, उमंग की फुल्फर्म क्या होती है, यूनिफाइड, यूनिफाइड मोबाई, यूनिफाइड मोबाईड यूनिफाइड मोबाईड अप्लिकेशन पॉर, अप्लिकेशन फॉर, नू जेनरेशन, नू जेनरेशन, गवर्णेंज, आज कलके जो नए जेनरेशन के बच्चे हैं, वो लाइनों में खड़े होना नहीं पसंद आते, जाइर सी बात है, जो हमाई पापा, मम्मी जाते थे, बैंकों में लाइने लगाते थे, आज जाकर देखो आप, इतनी जलनी तो लोगों को जाता है, अब ज़्यादा भीरबार ना हो, दफतर के बाहर ज़्यादा लाइने ना लगी, इसलिए सरकार ने उमंग एप को लॉंच किया, इस उमंग एप के जरिए सरकारी ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी कामकाज को आप घर बैटे इस एप्लिकेशन से क कर सकते हूं इसको लॉंच किया गया 26 नवंबर 2017 डी मॉनिटाइजिशन के एक साल बार ठीक है अच्छा डी मॉनिटाइजिशन कब हुआ था आप भी खड़ी थे क्या ATM की ATM तो क्या है क्या आपने भी गुलाबी रंग के नोट के साथ सेलफी डाली थी यही चलना था उस टाइ उसकिंग, पोर्टेबिटी, मर्टी यूजर, इसी तु यूज, इनमें से कौन सा काम यूटी यूजर, अपरेटिंग सिस्टम का नहीं है करिए जरा फरा फर से बताईज इसका अंसर क्या हो इनमें से कौन सा काम multi user operating system का नहीं होगा multi sorry unix operating system का नहीं हो unix कैसा operating system multi user multi task कैसा operating system में multi user multi task operating system multi tasking भी होगी multi user भी होगा portable भी है किसी भी system में टगा दो लेकिन Unix easy to use नहीं है क्योंकि Unix के लिए CUI based है command आनी चाहिए अगर command आती है तो ही चला पाओगी अगर वाइस चित्रों को देखकर काम नहीं हुआ है काम करने के लिए command आनी चाहिए easy to use कता ही नहीं है command C को तभी चला पाओगे Unix operating system को Unix operating system C भाशा पर आधारित C भाशा पर बनाया गया यह C भाशा पर आधारित operating system है इसका विश्कार किया था Dennis Richie और Ken Thomas नाम के व्यक्ति के द्वारा Dennis Richie और Ken Thompson Dennis Richie और Ken Thompson नाम के व्यक्ति के द्वारा इसका विश्कार किया गया था आगे आचाओ डबलू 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 क्या होती है इसकी फुल फॉर्म होती है वर्लड वाइड वेव cice से हो जाता है इसके दवारा इसको launch किया गया था। यहां भी पूछ रहा है छार बार w देकर हैं breekt कि बताएज की फुल Jakobar क्या हो जाएगी कि अध्यान सामने दोगे बहुत सी चीजें जो आज आज आप नहीं सीख कर जाओगे new सीखने को मिलेगे अगर आप्टे आंग दो बित्त हो www.w.w.w. चार बार वर्ड वाइड वैब वॉम option C will be the right answer world wide web option C correct हो जाएगा W3C बोलेगा तो world wide web consortium हो जाएगा तीन बार W बोलेगा तो world wide web हो जाएगा क्या हो जाएगा answer इसका C हो जाएगा निमन लिखित में से कौन सी एक cloud computing की विशेशता है cloud computing का मतलब क्या है आपको free में data space दिया जाता है अगर आप iPhone लेते हो अगर आप Google लेते हो तो आपकी photos Google photos में आजाती है आती है आपको GB तक का data दिया जाता है कि free में यूज करो ये Google cloud computing है मतलब एक तरीके से एक ऐसा बादल है जो आपको जगा दी जारी है आपने सपोज एक कमरा खरीदा आपके मकान मालिक ने बोला कि भाईया आपका जो कच्राइट जो वेस्ट है आप एक store room ले लो हमारा उसने थोड़ी से जगा दे दी store room के लिया वही cloud computing होती है इंटरनेट पर जब आप अपनी details इंटरनेट पर ही छोड़ देते हो save करके तो वो cloud computing में store होती है इन में से कौन सी cloud computing का feature हो जाएगा विशेशता हो जाएगी question number 21 का answer क्या होगा cloud computing secure है बिलकुल बही मेरे banking अगर मैं online banking करती हूँ तो मैंने तो कोई application डाउन्डोड नी करी मैं online ही काम कर रही हूँ मैंने SBI खोला उसमें मैंने अपना account number डाला password डाला login कर लिए सारा काम internet पे हो रहा है secure है न ऐसा थोने आप कोई पैसा निकाल लेगा कोई तब तक आपके account से पैसा नी निकाल सकता जब तक आप उसके कहने केरू साथ पे ना तो उसको OTP भी बेजो और या फिर कोई application ना परून करो आज की time पे चोर जो हैं वो ऐसे फोन करेंगे कि आपका नाम है जो भी नाम ले लो आपका नाम है पोपट लाग और हमें आपकी मिलिये डीटेल आपकी शादी नहीं हो रही है आपकी शादी हम करवाएंगे आपने पहले इस जगा यह मासुम वो डाउनलोड कर लेते हैं और उस application को डाउनलोड करते के साथ ही जो हैकर वो आपके फोन में एंट्री ले लेता है फिर बोलेगा एक रुपए जरा भेज दो हमें आप तो जो पिन दबा रहे हो ना उस सामने वाले को दिखाई दे रहा है कि आपकी बैंक का पि चले जाओ और चले जाओ हर जगा यूज कर सकते हैं लार्ज नेटवर्क एकसे बहुत सारे नेटवर्क एकसे इसके पास रहता है तो यह सारे कि सारे फीचर क्लाउड कंप्यूटिंग होते हैं जो बीच में अगर मैं कोई चीज बताने हो वो रियालिटी है आजकल ऐसा ही ह बटी हुए ऐसा भी होता है मेरे नोन में गाड़ी होती है गाड़ी का प्लेट होता है प्लेट से डीटेल निकाल लेते हैं कि किसके नाम पे है कब खरीदी थी फोन कर देंगे कि भाईया आपने गाड़ी खरीदी यहां से खरीदी थी आप हमारे लग्की ड्रॉ में आ आग कर लेते हैं, आप जहां पर खाडी पार्क करोगे, वही से scan करके ले जाएंगे, तो चोर हो गए smart उससे बचने के लिए, हमें भी smart होना पड़ी, निमनिखित में से कौन सी topology के लिए एक multipoint connection, कौन सी topology को multipoint connection topology कहा जाता है, किस topology को multipoint topology connection कहा जाएगा, पुशन नमबर 22 के लिए बताईए कौन सॉप्शन करेक्ट होगा बताईए जल्दी से इसके लिए कौन सॉप्शन करेक्ट होगा आंसर आने स्टार्ट भी हो चुका है बही बेरी गुट मल्टी पॉइंट कनेक्शन कौन सी टॉपोलोजी को कहा जाता है ठीको पॉटी क्या है परटीकुलwaldी तॉपोलोजी होती है computer को आकि जोड के रखने का structure structure of connected computers r-structure of connected networks network को आपस में जोडने का जो structure होता है उसे कहा जाता है किस चित्र में या किस आकार में network को जोडने टॉपोलोजी होती है पांच प्रकार की एक होती है बस टॉपोलोजी जब एक ही केबल का इस्तमाल करके कम्प्यूटर को आपस में जोड़ा जाता है बस टॉपोलोजी में क्या होती है तो बस टॉपोलोजी में होते है टर्मिनल जहां से काम शुरू haraaye वहां पर एक terminal है जहां पर काम खताम हो रहा है वहां पर एक terminal होता है जब आप computer को एक कार में जोड़देते हो तो computer को कहा जाता है node और एक इक इकार में multipoint लगा रखे हैं इसलिए बस topology को multipoint topology कहा जाता है क्या कहते हैं multipoint topology कहा जाता है और पड़ा पड़ से देख लेते हैं फिर होती है आपकी एक ring topology एक होती है आपकी ring topology कौन सी हो जाएगी बोल आकार की जब computer को एक ring में छलने के नुसार circular motion में घुमाया जाता है देटा की सबसे छोटी unit क्या बोलते है token topology के अंदर ring topology में पाई जाती है फिर होती है कि star topology बीच में hub होता है जो बहुत से computer को आपस में जोडता है main computer जिसका इस्तमाल करके computer की connection को star की आकरती दी जाती है star topology एक होती आपकी mesh topology mesh topology की अगर मैं बात करती हूँ प्रतिएक computer प्रतिएक computer से जुड़ा हुआ होता है हर एक computer हर एक computer से जुड़ा हुआ है किसी भी तरीके से ठीक है इसमें क्या होता है प्रतिएक computer प्रतिएक computer से जुड़ा हुआ होता है इसको कहा जाता है by directional topology by directional topology ठीक है चार हो गई है पांच भी बताओ कौन सी है पांच भी होती है tree topology tree topology को किन दो topology से मिला कर बनाया जाता है tree topology को कौन सी दो topology से मिला कर बनाया जाता है तो इसमें bus और star दो topology होती है इसका इस्तमाल बड़ी जगा large organization में किया जाता है ठीक है organization large organization में किया जाता है tree topology में bus topology का भी इस्तमाल होता है और साथ ही में star topology का भी इस्तमाल किया जाता है इसमें इसका नाम tree है इस बड़ी बड़ी कंपनी गुगल माइक्रोसॉफ्ट वहां पर ऐसे मॉडल का काम होता है और बहुत पैसा खर्च होता है एस एस सास की फुल फॉर्म क्या होती है सास वह वाली सास में वह वाली सास में एस एस कंप्यूटर में सास की फुल फॉर्म क्या होती है कोशन नमबर 23 के आंसे बताओ क्या होगा कोशन नमबर 23 के लिए कौन सॉप्शन करेक्ट हो जाएगा सास की फुल फॉर्म बतानी आपको क्या होगी सास की फुल फॉर्म होती है स्वीट अम्मा स्वीट अम्मा ही तो ह मगमीत होती है वो भी बताओ जी question number 23 का answer बताओ बस बागी मटरकस्ती बाद में कर ली ना आप सभी है ना जो question है important होते हैं ये मैं आपको guarantee देती हूँ question आपको मिलेंगे exam में पर उसके लिए copy और pen को लेकर जरूर बैठा करो class के अंदर ठीक है बना कुछ question number 23 के लिए कौन स option correct हुजाएगा बस आंसर आ रहा है बस पहले वाले का तो सहीता है इसका तो नहीं होगा student analysis system नहीं station analog system नहीं statistical analysis system ऐसा system जिसमें गुणा भाग calculation की जा रही हो उसे sas कहा जाता है computer की शब्दावली में option c will be the right answer CD का invention in meowe's से किसके द्वारा किया गया था कब किया गया था sorry किसके द्वारा किया गया था वो भी बता दोगे तो बजा जायह कहों AND सीडी का विश्कार किसके द्वारा किया गया वाई हूं और ये भी बताना कब किया गया करिए जरह का अंसर फटा फट से बताईए क्या हो सकता है बताओ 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 आना स्टार्ट में हो चुका है आंसर आप लोग हो चल सीडी का विश्कार कब किया गया था 1979 में जेम्स रसल नाम के व्यक्ति के द्वारा सीडी का विश्कार किया गया सीडी मतलब कॉंपेक्ट डिस्क ऑप्टिकल डिस्क कॉंपेक्ट डिस्क का विश्कार किया गया था सबसे पहले मार्केट में फिलिप्स और ठोनी की सीडी उतरी हो सबसे पहले मार्केट में इंदोनों कंपणी ने सीडी को लॉंच किया था पॉम्पेक डिस्क, सीडी की स्टोरेज होती है 700 MB, 700 MB तक का डीटा इसके में स्टोर करके रखा जा सकता है ठीक है और और सीडी तीन प्रकार की होती है एक होती है सीडी रोम, सीडी कॉम्पेक डिस्क, रीड ओनली मेमोरी, एक होती है सीडी रिकॉर्डेबल, एक होती है सीडी रीड राए CD-ROM के अंदर FIRE Firmware पाया जाता है ऐसे software जो पहले से system में डले हुए आते हैं जिनको delete नहीं किया जा सकता अगर मैं अपने phone मैंने कोई phone खरीदा, Motorola का phone है मिल पास मैंने Motorola का phone लिया इसमें पहले से application डले हुई थी वो Firmware हो थी, कहां होती है CD-ROM, CD-R Recordable होता है, पहले से Record आता है यह warm होता है Write one, Read many अरा डेटा एक बार जाएगा, record इसको repeat करके देख कहीं बार सकते हैं CD-RW Rewriteable या Read and Write यह blank CD होती है जो बाजार से खरीद के लाते हैं डेटा delete भी कर सकते हैं भी कर सकते हैं, भर भी सकते हैं Question No.24 के option C हो जाएगा याद रखना James Russell नाम की व्यक्ती के द्वारा बनाया गया था तीन प्रकार की होती है 700 MB, 700 MB storage होती है CD की Question No.25 निमलिकित में से DOS हमला अब यह DOS क्या है Disk Operating System नहीं है Cyber Attack दे दिया इसकी Full Form बताना Cyber Attack में क्या होती है निमलिकित में से DOS हमला जिसमें हमला वर बड़ी संक्या में आधे खुले या पूरी तरह से खुले TCP Connection को लक्षे होस्ट पर इस्थापित करता है उसे क्या कहा जाता है Question No.25 के लिए कौनस option करेक्ट होगा करीज रहिसका अंस क्या हो सब Which of the following DOS attack in which the attacker establish a large number of half open or fully open TCP connection to the target host is called Question No.25 के लिए कौनस option करेक्ट होगा करीज रहिसका अंस बताइए जल्दी से Question No.25 के लिए कौनस option या पर बिलकुल करेक्ट हो जाएगा अंसर आने स्टार्ट हो चुका है देख लेते हैं सही है या नहीं कुछ तो गडबड कर रहे होता है आप देखो इसने क्या बोला DOS की फुल फॉर्म क्या होती है पहले आप यह देख लेते हैं हमला बार की बात कर रहा है तो cyber attack में DOS की फॉर्म होती है denial of service जब आप इंटरनेट पर किसी भी पेज, application, software का संपूर्ण लाब नहीं उठा पाते हैं जैसे ये ले लो राजिस्थान, सूचना, सायब के फॉर्म भरने की डेट को बढ़ा दिया गया है दो मार्च लास डेट है आप फॉर्म को फिल करनेगी आप वेट कर रहे हो कि मैं तो दो मार्च को इफॉर्म भरूँगा ऐसे बहुत दोग होते हैं जो लास डेट में इफॉर्म को भरते हैं उस ताइम पर पेजे नहीं खुलता server down चला जाता है कुछ भी नहीं कर पाते हो, आप कितनी भी कोशिश कर लो, तो इस बारी situation को DOS कहा जाता है, denial of service, आप service सेवा का लाभी नहीं उठा पाते हैं, यहाँ पर हमला किया गया है, किसके द्वारा, rival company है, दूसरी company उसके द्वारा, जो हमला किया जाता है, ताकि आप page को खोल ही ना प आला, कि 28 फरवरी को ठीक 12 बजे, दोपेर 12 बजे, हम आइफोन को, हम आइफोन 13, 20 हजार में बेच देंगी, sale लगा दिनों, अब इसकी एक और rival company है कोई, फलो की दुकान ले लो, या fly ले लो, fly, fly ने क्या करा, एक program सेट कर दिया, कि 28 फरवरी 12 बजे, अम्मा की दुकान के पेज को ब्लॉक कर देना, मतलब नगली traffic बेज कर, robot को पीछे लगा दिया, कि तुम बोलो, हमें चाहिए आइफोन 13, हमें चाहिए आइफोन 13, अम्मा की दुकान के पास server है, वो अपने server को activate कर देगा, उसे पतल चल जाएगा, कि हमारे उपर attack हो है, अम्मा की दुकान की website क तो sale निकालती है, उसमें क्या होता है, तुरेंट phone बिक गया, ऐसे कैसे बिक जाता है, तो company stay लगा देती है, क्योंकि उस पर attack हो चुका होता है, तो पहले वो attacker को सही करती है, फिर आकर आप लोगों से deal करती है, ऐसे हमले को connection flooding कहा जाता है, जब connection एक साथ बहुत सारे आ जा question number 26 को पढ़ो, निमलिकित में से among app कितनी भाशाओं में उपलब्द है, how many of the following languages are among app available, साथ में मुझे आप ये भी बता दीजेगा, 2000, 2000 तो छोड़ो, COVID के लिए, COVID के लिए भारत सरकार की द्वारा कौन सा app बनाया गया था, DG Locker, बहुत अच्छा app है, मैं इसकी विशेशता आपको कर बताती है, DG Locker किसके द्वारा कब launch किया गया, कब इसको launch किया और किसने किया, ये दोनों चीजे बता दिया, ऐसे COVID की जो application थी, कब launch की गई, किसने की, सभी ने almost इसको कर रखा था, ये बता देता था, आपके असपास कितने लोग है, जो COVID, जिनको COVID हो गया है, भवान कर ऐसे नमाई, कभी नहीं पर मिश्ये में, चलो, तो आज की session को लोग इपर रखते हैं, आशाए कि आपको class अच् एक बजे और बैतरीन, बैतरीन कोश्शन के साथ, कोश्शन ऐसे होंगे, आपको जरू हर दिन, नया सीखने को मिले हो, class अच्छी लगी हो, तो like जरूर कर दिया कीजे, एक like की कीमत, तुम क्या जानो रमीश पा, session को like जरूर कीजेगा, ठीक है, और notes बनाओ, notes बहुत अच् जिने भी teachers हैं, एक मिनट रुखना बस बच्चा, पर pdf create करो, आपको class की pdf, exampur application पे provide करवाई जारी है, जितने भी student है, आप सभी को, सभी class की pdf, computer की भी, reasoning की भी, maths की भी, gkgs की भी, current की भी, सारी pdf, आप सभी को provide करवाई जारी है, exampur की application पे, उसके लिए आपको download करना exampur का app, download करने के बाद install कर लिए अपने system में, registration बिलकुल free है, और वहाँ से आपको free में, youtube की pdf मिल जाएगी, move to move to move, ठीक है, इसी के साथ करते है, session को end, मिलते है कर, तक तक है, हस रही है, मुस्क्रात रही है, कुछ रही है, अपने घबलों का ख्याल रखे, जय हिंत, जय के बाद Sorry, मुस्कर रही है, बारे मुस्कराती है, गा guitar, है के बाद रही है, वह रही है, आप है नपने मुस्क करते हैं, ऑवने उलक में, आप करता है, मुと मुत बदाने कर रही हैं,